Hello, good morning all of you. तो विद्यार्थियों, हम पढ़ रहे थे अलजेब्रा और अलजेब्रा की आज अपनी तीसरी क्लास है, यानी कि थर्ड लेक्चर है। इस सीरीज में हम अलजेब्रा के 200 टॉप 200 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो एसएससी ने पूछे हैं विगत तीन से चार साल में, यानी कि 2018, 19 और 20 में तो आपके एग्जाम हुए नहीं थे, और 21, 22 और 23 के अब तक जो एग्जाम हुए हैं उनमें अलजेब्रा के जो टॉप 200 क्वेश्चन है, इसके साथ ही हम ट्रिग्नोमेट्री, मेंसुरेशन और ज्योमेट्री के भी क्वेश्चन करेंगे। पीछे के जो लेक्चर हैं उनमें भी मैंने बताया था, आज मैं एक बार फिर से बता देता हूं। आज का अपना लेक्चर यहां से शुरू करेंगे। 20 क्वेश्चन अपने हो चुके थे, यानी कि छोटे-छोटे लेक्चर करते हैं जिसमें आपको पढ़ने में आसानी हो, कोई दुविधा न हो। छोटे-छोटे लेक्चर यानी कि 10-10 क्वेश्चन के ही लेक्चर हैं, तो 10 लेक्चर में आपके 20 लेक्चर में आपके 200 क्वेश्चन हो जाएंगे। क्योंकि ऑनलाइन देखने में क्लास लगातार दो घंटे की एक घंटे की क्लास देख नहीं पाते हैं, तो छोटे-छोटे लेक्चर में हम इसको कंप्लीट करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन क्या है, बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है। x plus one upon x is equal to है माइनस थर्टीन, तो x raise four plus one upon x raise four की वैल्यू क्या होगी। तो यहाँ आपको ध्यान में रखना है x plus one upon x कितना है, माइनस थर्टीन है, माइनस के तेरह है। एक फॉर्मूला याद होगा ना आपको कि अगर a plus one upon a हमने क्या लिया था, x के बराबर लिया था, तो a square plus one upon a square किसके बराबर हो जाता है, x square minus two हो जाता है। और जब इसका फिर से स्क्वायर करेंगे तो a की power four plus one upon a की पावर फोर हो जाएगी, और ये क्या हो जाएगा, x square minus two का स्क्वायर और माइनस, यानी कि यहां वाली जो भी वैल्यू आएगी, ओके, ये वैल्यू ध्यान रखना कि यहाँ दो, दो मतलब यहाँ जो दो हैं वो इसमें से घट जाएंगे, ये जो वैल्यू है इसका स्क्वायर करके और दो घट जाएंगे। अब क्वेश्चन सोल्व करते हैं, इस फॉर्मूले को अप्लाई करते हुए हम क्वेश्चन को अगर सोल्व करते हैं तो x square plus one upon x square कितना हो जाएगा, तेरह का स्क्वायर कितना होता है, माइनस तेरह है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा मल्टीपल में, यानी कि दो बार है तो, तो तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर, तो एक सौ उनहत्तर में से दो घट जाएंगे, फॉर्मूले में माइनस के दो हैं तो एक सौ सड़सठ हो जाएगा। फिर इसका फिर एक बार स्कोर स्क्वायर करेंगे तो x की power four plus one upon x की पावर फोर है, एक सौ सड़सठ का स्क्वायर और उसमें से दो घट जाएंगे, एक सौ सड़सठ का स्क्वायर अब पता नहीं है, तो हमें ये तो पता है सात सात उनचास लास्ट डिजिट दो आएगी ना, सॉरी नौ आएगी, सात सात उनचास, उनचास में नौ आता है और दो और घटा देंगे तो लास्ट डिजिट सेवन आएगी।
अगर यहाँ ऑप्शन से हमें पता चल जाता है लास्ट में सेवन किसके आता है, लास्ट में सेवन इसके आता है, तो इसका मतलब ये वैल्यू आएगी सत्ताईस आठ सौ सतासी, तो सत्ताईस आठ सौ सतासी आ जाएगा आपका। अगर इसके अलावा और किसी में भी सेवन होता और होता तो हमें ये सोल्व करके देखना पड़ता। दरअसल हमने यहाँ से लास्ट का डिजिट देख के ही अंदाजा लगा लिया कि लास्ट में सेवन सिर्फ एक में आता तो ऑप्शन ए है। तो आपका छोटा सा क्वेश्चन था। पीडीएफ डाउनलोड कर लेना इसका ऐप से, अपना पीडीएफ का मतलब ऐप का लिंक नीचे दिया गया है, पीडीएफ डाउनलोड कर लेना और अपने हैंड रिटन नोट्स आप बना सकते हो। सेम इसी टाइप का क्वेश्चन है कुछ, x plus one upon x बराबर है कितना, सेवन पॉइंट फाइव, सात पॉइंट पांच के। X square plus one upon x square चाहिए, x square plus one upon x square चाहिए हमें, तो इसका स्क्वायर कितना होता है, सात सात आठ छप्पन, छप्पन पॉइंट दो पांच, लेकिन माइनस के दो भी आपको करने होते हैं फॉर्मूले में जो है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, चौवन पॉइंट दो पांच आपका आंसर हो जाएगा, चौवन पॉइंट दो पांच। चेक करो चौवन पॉइंट दो पांच कहाँ है, ऑप्शन ए का चौवन पॉइंट दो पांच। क्वेश्चन का लेवल आगे आगे चल के बढ़ेगा, अलग अलग तरह के क्वेश्चन आएंगे। तो 200 क्वेश्चन है, तो ये जो क्वेश्चन है ना, इस टाइप के क्वेश्चन ये हर एग्जाम में आता है, बस थोड़ी बहुत वैल्यू चेंज कर लेता है, पर कोई एग्जाम नहीं ऐसा जिसमें ये पूछा नहीं जाता। X plus one upon x की कोई वैल्यू दे देगा, स्क्वायर में पूछ लेगा, क्यूब में पूछ लेगा, पावर फोर में पूछ लेगा, पावर फाइव में पूछ लेगा, जैसे कल के क्वेश्चन में पूछ रखा था कि यहाँ x की पावर पाँच है प्लस वन अपॉन एक्स की पावर पाँच है, ऐसे पूछ लेगा, छः में पूछ लेगा, दो में, तीन में, चार में, पाँच में, छः में, ऐसे पूछ सकता है, आठ में भी पूछ सकता है। तो ये है, हमसे ऐसे क्वेश्चन पुट हो सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का है, आर प्लस चौसठ बटे आर बराबर है सोलह, तो आर की power four plus one upon r cube. अब यहाँ आपको अंदाजा लगा लेना चाहिए कि यहाँ आर की पावर फोर है, यहाँ आर की पावर थ्री है, तो यानी कि फॉर्मूला तो होता नहीं ऐसा कोई। दूसरा तरीका यह भी है कि आर की कोई वैल्यू पुट करके देखे जिससे सोलह के बराबर आ जाए। तो अगर मैं मान लेता हूं r is equal to eight, यहां आठ रखे मैंने और यहां भी आठ रखे, आठ आठ चौसठ, आठ और आठ सोलह, ठीक है। आर की वैल्यू आठ रखने पर आठ प्लस चौसठ बटे आठ, आठ से आठ चौसठ कट जाएगा, बराबर किसके, सोलह के, आठ प्लस आठ सोलह, आठ प्लस आठ सोलह, सोलह के बराबर हो गए। अब यहां से हमें इस क्वेश्चन में वैल्यू पुट करनी है, तो आठ की पावर कितनी है, चार प्लस वन अपॉन आठ की पावर कितनी है, तीन। ये हमें करना है क्योंकि ये वेरीफाई हो गया are is equal to eight. अब आर आठ की पावर चार तो मुझे याद नहीं, पर आठ की पावर तीन होती है वो पाँच सौ बारह होती है, तो पाँच सौ बारह नीचे किसके हैं, पाँच सौ बारह इसके हैं, तो इसका मतलब है फिर आठ से मल्टीपल करते हैं, आठ दूनी सोलह, हाँ ये हो जाएगा। तो ऑप्शन आपका हो जाएगा चार हजार छियानवे, चार हजार छियानवे सही एक बटे पाँच सौ बारह, क्योंकि आठ की पावर तीन पाँच सौ बारह होती है, पाँच सौ बारह नीचे सिर्फ इसमें है, तो ऑप्शन ए का क्लियर हो जाएगा।
सही है? जहाँ फॉर्मूला लगता है फॉर्मूला अप्लाई कर दे, नहीं लगता है तो कोई बात नहीं होती, टेंशन मत लेना बस। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, चौबीस, छोटे छोटे क्वेश्चन है, जब एग्जाम में आते हैं ना तब पता चलता है कि यार ये नहीं आया, ये कैसे होगा। यहाँ आसान लग रहे हैं और यहाँ बार बार आप क्वेश्चन कर लोगे ना तो एग्जाम में भी यही क्वेश्चन होते हैं, सारे एग्जाम के ही तो हैं। फिर आपको लगेगा हाँ हम कर लेंगे। डायरेक्ट वहाँ जाके अगर आप एक्सपेरिमेंट करते हो ना फिर क्वेश्चन नहीं आएँगे। यहाँ तीन चार पांच बार जितने हो सकते हैं इन क्वेश्चन को बार बार रिपीट करते जाओ। आप यकीन नहीं करोगे, अगर आपके पच्चीस क्वेश्चन मैथ के आते हैं तो ये निर्धारित क्वेश्चन होते हैं। ढाई तीन हजार क्वेश्चन पढ़ो, ज्यादा मत पढ़ो, चाहे जो आपके टाइप क्लियर हो जाते हैं तो ढाई से तीन हजार क्वेश्चन दो तीन चार बार। पहली बार पढ़ोगे तो काफी टाइम लगेगा, दूसरी बार पढ़ोगे तो थोड़ा और कम टाइम लगेगा, तीसरी बार काफी और, और चौथी बार मतलब आपको स्टेटमेंट भी याद हो जाएंगी, और पांचवी बार तो आप वैसे ही बिना पेपर पेन के। तो देखो टाइम तो लगता है एक बार के लिए। फिर आप वही ढाई से तीन हजार क्वेश्चन में एग्जाम क्रैक कर सकते हो, क्योंकि टाइप तो यही रिपीट होती है और कुछ होता ही नहीं है। बुक्स मार्केट में इतनी ज्यादा बड़ी बड़ी मोटी मोटी हैं, हम उनमें उलझ जाते हैं, ये भी पढ़ लें वो भी पढ़ लें। टीचर को पढ़नी होती है कि कोई क्वेश्चन नया तो नहीं है, स्टूडेंट को ज्यादा नहीं पढ़ना होता, स्टूडेंट को तो बस सिलेक्टेड ही पढ़ना होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, यहां से अगर मैं डिवाइड कर दूं वन से, इसको डिवाइड से डिवाइडेड बाय वन नहीं सॉरी डिवाइडेड बाय ए, अगर मैं इसको ए से डिवाइड कर देता हूं तो ये हो जाएगा आपका ए, और ये वन प्लस ना sorry plus one upon A, और ये माइनस के चार हैं तो उधर जाके प्लस के चार हो जाएंगे। क्या आप मेरी बात से सहमत हो? यहाँ ए से डिवाइड किया तो ए स्क्वायर से नीचे ए है तो ए कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ ए बचेगा। यहाँ वाला ए बिल्कुल कैंसिल हो जाएगा, यहाँ वन अपॉन ए हो जाएगा, यहाँ बचेंगे सिर्फ माइनस के चार, और फिर उधर जीरो है तो ये माइनस के चार उधर जाके प्लस के हो जाएंगे। A plus one upon A is equal to four हो गया। अगर इसका मैं स्क्वायर करूं, A square plus one upon A square कितना हो जाएगा, चार चौके सोलह, और सोलह में से दो गए तो चौदह, ये हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन को हम सोल्व करते हैं। इसको, इसको मैं इस प्रकार से लिख सकता हूं, ए, ए स्क्वायर प्लस ये वाला लिख लिया, एक ये लिख लें, plus one upon A square, okay. फिर क्या सिंगल ए बचता है, A plus one upon A लिख लिया, और ये किसके बराबर है, यानी कि अरेंज कर लिए मैंने और कुछ नहीं किया। तो यहाँ A square plus one upon A square की वैल्यू तो है चौदह, और A plus one upon A की वैल्यू कितनी है चार, चौदह और चार कितने हो गए अठारह। तो ये आपका आंसर आ जाएगा, कितना आ जाएगा अठारह, ऑप्शन सी का, सी इज राइट आंसर। ठीक है, सी का आपका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ये वाला फॉर्मूला, देखो फॉर्मूला होता है अगर आपको याद है तो, a plus B plus C का स्क्वायर किसके बराबर होता है, a square plus B square plus C square plus two into A B plus B C plus C A. Okay, तो यहाँ a plus B plus C ten है, A B plus B, A B plus B C plus C A कितना है, थर्टी है। A square plus B square plus C square की वैल्यू हमें चाहिए है, तो यहाँ थोड़ा मैंने पीछे लिख दिया, एक बार मैं थोड़ा यहीं पे लिख देता हूँ। तो फॉर्मूला हो क्या है, a plus B plus C का स्क्वायर किसके बराबर होता है, a square plus B square plus C square plus two into A B plus B C plus C A, इसके बराबर होता है। ये फॉर्मूला होता है एक। बस इस फॉर्मूला में वैल्यू ही पुट करनी है। ए प्लस बी का स्क्वायर यानी कि टेन का स्क्वायर करेंगे यहाँ पे हम तो, तो हो जाएगा, यहाँ इसकी वैल्यू कितनी है, टेन है, कितनी है टेन, टेन का स्क्वायर कितना हो जाएगा हंड्रेड। और यहाँ क्या चाहिए हमें, A square plus B square जिसका कुछ पता नहीं अभी, C square plus two into A B plus B C plus C A, कितनी वैल्यू दे रखी है, A B plus B C plus C A, तो कितनी दे रखी है तीस, तो साठ, सॉरी तीस इंटू में थर्टी, तो तीस दूनी साठ, ये इसमें से आके घट जाएंगे तो चालीस बराबर है किसके हो जाएगा, A square plus B square plus C square के हो जाएगा। यही आपका आंसर है फोर्टी, चालीस, ऑप्शन सी का, ना सॉरी ऑप्शन ए का, चालीस आपका राइट आंसर है और कुछ नहीं है। मजा आया, सही है, पढ़ते रहो बस। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, छब्बीस, यहां देखिए क्या है, x minus one upon x is equal seven upon three है। अब इसका क्या चाहिए हमें, चाहिए x cube minus one upon x cube, cube में चाहिए है, तो क्यूब में चाहिए तो आपको फॉर्मूला याद है, मैं फिर लिख देता हूं, x minus one upon x is equal to मान लिया ए मान लिया, तो x की cube minus one upon x cube कितना हो जाएगा, a cube minus three a हो जाएगा। ये ध्यान में रख लेना भाई, बार बार मैं लिख रहा हूं, अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई बात नहीं, याद आप करते चलें। तो यहां हो जाएगा x cube minus one upon x cube बराबर कितना, सात का स्क्वायर कितना, सात सात उनचास, दो सौ तैतालीस होता है क्या, दो सौ तैतालीस, और तीन का क्यूब कितना होता है, तीन तीन नौ तीस सत्ताईस, और यहां से जो माइनस के हैं, सॉरी ये प्लस के हो जाएंगे भाई, माइनस के हैं तो प्लस के हो जाएंगे कितने, इसके मल्टीपल में तीन करते हैं तो ये कितना हो जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा यानी कि सात।
मैंने वैल्यू यहाँ तीन सौ सात सात उनचास, नौ सात तिरसठ, तीन सौ तैतालीस और यहाँ नीचे आएगी सत्ताईस। ठीक है, नीचे आएगी सत्ताईस। सत्ताईस इसको कितनी बार भाग कर सकता है? सत्ताईस एक कम सत्ताईस, यानी कि दो बार, बारह बार कर देगा। तो यानी कि ये यहाँ पे हो जाएगा बारह सही उन्नीस बटे सत्ताईस, बारह सही उन्नीस बटे सत्ताईस प्लस में सात है। तो ये सात भी इसके अंदर जुड़ जाते हैं तो बारह सात उन्नीस, उन्नीस सही उन्नीस बटे सत्ताईस हो जाएगा, उन्नीस सही उन्नीस बटे सत्ताईस हो जाएगा जो हमें चाहिए। ऑप्शन चेक करो, उन्नीस सही उन्नीस बटे सत्ताईस, ऑप्शन बी का राइट हो जाएगा। क्लियर है? देखो यहाँ से x minus one upon x is equal to seven upon three है, x cube minus one upon x cube कितना हो जाएगा, इसका क्यूब किया, सात का क्यूब तीन सौ तैतालीस और नीचे कितना आ गया था सताइस और फिर प्लस में सात। क्लियर है? ओके भाई क्लियर है। तो इससे आगे क्वेश्चन पे चले हम, Question number twenty seven, x plus y plus z is equal zero. तो एक फॉर्मूला आपको याद है ना, x plus y plus z is equal to zero होता है तो क्या होता है, x cube plus y cube plus z cube बराबर किसके होता है, थ्री एक्स वाई जेड के होता है, यही होता है। अगर यही इस साइड में ले आए हम, अगर हम ये ले लें x cube plus y cube plus z cube, ये जो प्लस के हैं तो माइनस में आ जाएंगे, three x y z is equal किसके हो जाएगा, जीरो के, किसके हो जाएगा, जीरो के। तो क्या है, x y, x plus y plus z is equal to zero है, x cube plus y cube plus z cube minus three x y, minus three x y किसके बराबर है, जीरो के। तो जीरो के हैं तो जीरो आंसर है और कुछ नहीं है, इज इक्वल जीरो है तो जीरो आंसर हो गया आपका। क्लियर। इससे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये तो बहुत ही आसान है, चलो ये क्वेश्चन आप सॉल्व करो जल्दी से, ये वाला क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व करके बताओ, आसान सा क्वेश्चन है। आ गया भाई, चलो हो गया तो अच्छी बात है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं है। यहाँ देखिए p की वैल्यू 11 है तो यहाँ p की वैल्यू पुट करनी है। 11, 11 का स्क्वायर कितना होता है 121 प्लस थ्री इलेवन यानी कि ग्यारह तीन तैतीस और प्लस तीन।
कितने हो जाएंगे यहाँ पे, तीन तीन छः एक सात और तीन दो पाँच एक सौ सत्तावन, ग्यारह गुणा में एक सौ सत्तावन, सात एकम सात, तो लास्ट में सात किसके हैं, इसके हैं, सत्रह सौ सत्ताईस आ जाएगा। तो आपका आंसर आ जाएगा सत्रह सौ सत्ताईस। बस इतना सा क्वेश्चन था, कुछ नहीं है। सी एच एस एल हो, सी जी एल हो, जो भी हो आपका, आप टेंशन मत लेना। बस ये वाला क्वेश्चन यहाँ से आप कंफ्यूज हो सकते हैं थोड़ा सा, तो यहाँ कंफ्यूज मत होना, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे सोल्व करना है। अगर हम मान लें x प्लस ना सॉरी x अपॉन वाई किसके बराबर, a के बराबर मान लें, तो y अपॉन x किसके बराबर हो जाएगा, तो यहाँ से हमने x अपॉन y जो माना है a के बराबर है, तो y अपॉन x किसके बराबर हो जाएगा, वन अपॉन a हो जाएगा भाई। अगर x अपॉन y a के इक्वल है तो y अपॉन x यानी कि उल्टा वन अपॉन y हो जाएगा, वन अपॉन a हो जाएगा। क्लियर है, यहाँ तक दिख रहा है ना? हाँ ठीक है। अब यहाँ जो लिखा हुआ है वो स्क्वायर में है, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो a square plus one upon a square, जो कि सात के बराबर है। तो a plus one upon a कितना हो जाएगा, फॉर्मूला याद, इसमें दो जोड़ के फिर क्यूब स्क्वायर हो जाएगा और तीन का बराबर होता है तो ये तीन हो जाएगा। अब इसका क्यूब करना है, a cube plus one upon a cube कितना हो जाएगा, तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस और तीन दूनी छह, सत्ताईस में से गए अठारह, अठारह कितना हो जाएगा अठारह। अब ए क्यूब क्या है, ए क्यूब क्या है, इसको आप यही तो लिख के चले हो, तो x cube upon y cube plus y cube upon x cube किसके बराबर आया है, अठारह के। किसके बराबर आया, अठारह के, क्योंकि हमने वैल्यू ये मानी थी। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम, और ये नेक्स्ट है और आज का ये लास्ट भी है, क्योंकि मैंने बताया था कि दस दस क्वेश्चन की हम क्लास करेंगे, छोटे छोटे क्वेश्चन की, ताकि आपका इंटरेस्ट बने। ज़्यादा बड़े लेक्चर में आप विचलित हो जाओगे, छोटे छोटे लेक्चर करते हैं दस दस क्वेश्चन के एक बार, जैसे ही आपका इंटरेस्ट बनता है तो क्लास का टाइम हम बढ़ा देंगे, कोई बात नहीं है। तो यहाँ से देखते हैं हम, ये वाले स्टेटमेंट को लिखता हूँ मैं, कुछ क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूँ भाई, मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं तो यहाँ से आपका हो जाएगा, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करता है, कर देते हैं इसका इसके साथ, तो ये आपका r square minus eight r plus one और ये चौदह आठ एक सौ बारह आर के हो जाएगा। आर से डिवाइड कर देंगे तो ये आर ये हो जाएगा R plus one upon R minus के आठ बराबर है एक सौ बारह। R plus one upon R minus के आठ है तो उधर जाके जुड़ जाएँगे एक सौ बीस के। और क्या करना था? अरे कुछ नहीं करना, R plus one upon R साबित करना था, बस दैट्स ऑल। एक सौ बीस है भाई, कुछ कुछ नहीं है, बिल्कुल आसान है। आज का लेक्चर इस इतना सा ऐसा छोटा सा लेक्चर था, बिल्कुल इजी सा लेक्चर था और सभी के सभी इजी हैं। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते चलेंगे हमें लगेगा कि ये तो बिल्कुल आसान है। बस रूटीन में आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, अपने हैंड रिटन नोट्स बना लेने हैं। तो ये आज के क्वेश्चन हमने यहाँ से प्रारंभ किए थे क्वेश्चन नंबर इक्कीस से, और आज का अपना तीसरा लेक्चर था ये टॉप टू हंड्रेड सीरीज में। और मैं फिर बोल देता हूँ कि जो भी बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं, जिन बच्चों ने भी ये वीडियो देखी है, तो ये पीडीएफ जरूर शेयर करना, पीडीएफ डाउनलोड कर लेना ऐप Shikshayug टू पॉइंट जीरो से, और पीडीएफ शेयर जरूर करना, किसी भी विद्यार्थी की हेल्प हो जाए, क्योंकि टू हंड्रेड क्वेश्चन करने के बाद आपके दो तीन क्वेश्चन आते हैं, तीन से चार क्वेश्चन आते हैं, दो तीन क्वेश्चन आपके मिलने की संभावना है। हो सकता है कंप्लीट के कंप्लीट क्वेश्चन भी आपके यहाँ से सोल्व हो सकते हैं सीजीएल में। बाकी पूरी की पूरी संभावना यही रहेगी कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप पीडीएफ शेयर करें, हो सके तो वीडियो को भी शेयर करें, बच्चों को बताएँ। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.